जय हिंद दोस्तों। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। जो मेरा आज का video है ये है डिफेंस पेंशनर पे। दोस्तों आज पांच तारीख है और अभी तक कई पेंशनरों की पेंशन नहीं पहुंची है खाते में। दोस्तों क्या इसका एक कारण आपका लाइफ सर्टिफिकेट जमा ना होना हो सकता है? आज मेरे पास एक पेंशनर का फोन आया, वो अपनी पेंशन ले रहे थे CPPC Bank के थ्रू। तो इन्होंने CPPC बात करी ऑफिस, इन्होंने कहा कि सर हमारी अभी तक पेंशन नहीं क्रेडिट हुई, आज पांच तारीख हो गई है। और बल्कि पहले बात करी थी इन्होंने तो वो बोल रहे थे कि चार से पांच तारीख के बीच में आपकी पेंशन क्रेडिट हो जाएगी, लेकिन आज बात करी तो वो कहते हैं कि आपका लाइफ सर्टिफिकेट ही सबमिट नहीं है। तो दोस्तों इन पेंशनर ने अपना लाइफ सर्टिफिकेट तीन महीने पहले ही सबमिट करा दिया था। और आपको पता है कि अगर आज हमने लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट कराया तो उसकी जो वैलिड डेट होगी वो अगले साल तक होगी, एक साल तक वो वैलिड रहता है। अगर नवंबर में कराया तो वो अगले साल नवंबर में आपको कराना पड़ेगा। तो दोस्तों इन पेंशनर ने तीन महीने पहले ही अपना लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट करा दिया, लेकिन CPPC कर्मचारी जो है वो बोलता है कि आपका लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट नहीं है। दोस्तों अगर लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट नहीं होता तो जनवरी फरवरी की पेंशन कैसे आ जाती? इनको जनवरी की भी पेंशन मिली है, इनको फरवरी की भी पेंशन मिली है, सिर्फ मार्च की नहीं मिली है। तो अगर तीन महीने पहले इन्होंने अपना लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट करा दिया पहले, तो इनको जनवरी फरवरी की भी पेंशन नहीं मिलनी चाहिए थी। यहां पे लापरवाही दिखाता है CPPC ऑफिस की। कोई भी सही तरीके से नहीं बताता कि मार्च की पेंशन क्यों डिले हुई आपकी, बल्कि हमने जो अपनी पेंशन रिलीज करी है वो कल रिलीज करी है चार तारीख में, सब पेंशनरों को मिल गई है पेंशन। कई पेंशनर ऐसे हैं जिनका लाइफ सर्टिफिकेट सक्सेसफुली सबमिट हो गया है, यानी वो मार्केट में गए, कैफे में गए, अपना फिंगरप्रिंट दिया और सक्सेसफुली उनका सबमिट हो गया लाइफ सर्टिफिकेट, लेकिन वो CPPC ऑफिस पहुंचा ही नहीं, वो Bank पहुंचा ही नहीं। एक कारण यह भी हो सकता है कि आपकी पेंशन डिले हो रही हो। आपको एक और काम करना है, पेंशनर की बात कर रहा हूं, एक बार आप ये चेक कर लीजिए कि जो आपने लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट कराया क्या वो CPPC ऑफिस या Bank के थ्रू सक्सेसफुली पोर्टल पे चढ़ा है या नहीं चढ़ा है, वहां पे अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है। आपने भले ही कैफे में करा दिया हो, लेकिन उसके बाद की जो प्रोसेस है CPPC में, Bank में, वो हुई है या नहीं हुई है। तो इस कारण से भी आपकी पेंशन डिले हो सकती है या फिर नहीं मिल सकती है। तो थोड़ा सा आपको एक दो दिन और वेट कर लीजिए। अगर फिर भी नहीं आती है आपकी पेंशन तो आपको फिर कंसल्ट करना पड़ेगा CPPC ऑफिस Bank में। मैं उनकी बात कर रहा हूं जो DPDO, CPPC या Bank के थ्रू अपनी पेंशन ले रहे हैं, और जिनकी पेंशन sparsh से आ रही है उनको पेंशन नहीं मिली है तो वो सीधा कांटेक्ट करेंगे Sparsh सर्विस सेंटर में। डायरेक्ट वो PCDA से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन PCDA sparsh कोई सुनता ही नहीं है, चाहे कितनी मेल कर दो, चाहे कुछ कर दो। आज ही मेरे पास एक पेंशनर का फोन आया था, वो sparsh के थ्रू पेंशन ले रहे थे, तो मैंने उन्हें बताया कि डायरेक्ट आप जाइए Sparsh सेंटर जाइए और वहां पे आप डायरेक्ट उनके थ्रू आप फॉरवर्ड करवाइए अपनी कंप्लेन। अगर फोन नहीं उठाते हैं, क्योंकि कई जगह अलग अलग स्पर्श सर्विस सेंटर खुले हुए हैं, वहां पे जाते हैं pensioners. तो दोस्तों मैंने आपको दो तरीके बता दिए। एक तो आप अपना लाइफ सर्टिफिकेट चेक कर ले, उसका स्टेटस क्या वाकई में वो CPPC ऑफिस पहुंचा है नहीं पहुंचा है, भले ही आपने करा दिया हो लेकिन एक बार आप स्टेटस जरूर चेक कर लें कब तक उसकी एक्सपायरी डेट है आपके लाइफ सर्टिफिकेट की। तो एक कारण ये भी हो सकता है। और दूसरी बात, अगर सब कुछ सही है, आपका लाइफ सर्टिफिकेट भी सही जगह सबमिट हुआ है, सब कुछ सही है, Bank में भी आपने पूछ लिया सब कुछ, तो फिर आप थोड़ा सा वेट और कर लीजिए। हो सकता है एक दो दिन बाद या 10 तारीख से पहले पहले आपकी पेंशन क्रेडिट हो जाए। अगर नहीं होती 2-3 दिन में, फिर आपको कंप्लेन रेज करनी पड़ेगी। चाहे तो आप CPPC ऑफिस जाएं या आप घर बैठे ऑनलाइन कंप्लेन डालें, या कहीं से आप नेट पे CPPC Bank का पता लगाएं, ब्रांच जहां से आप पेंशन ले रहे हैं उसका पता लगाएं। क्योंकि दोस्तों अगर आप डायरेक्ट कॉल करते रहेंगे तो वो उठाते भी नहीं है कॉल और नया सही से आंसर देते हैं, तो आपको खुद थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। तो दोस्तों अगर आपको video अच्छा लगता है तो video को लाइक करें, चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.